अलाम उलेकुम दोस्तों आज में तुम लोग को चौक पे आई कैसे बनाते हैं वो बताऊंगी और यह आई बनाने का मकसद क्या है वो भी बताते चलूं कि अपनी चौक यहां से फटने लगती है तूटने लगता धागा तो यह आई बनाने की वज़ा से यह मजबूत हो जात है थे चौक पे आई बनाते हैं कैसे वो देखते हैं आपके इसा नीचे से से धागा जाले और यह ऐसा खीच रहा है प्लाश्ट हुआ धागा अब हम यह दोसरे चौक की तरफ ऐसा डाले और उसके बाद ऐसा करेंगे और फिर वहीं पे जहां पहला धागा था वहीं पे ऐसे सुई निकालेंगे फिर उसके बाद लूज नहीं रखेंगे थोड़ा सा टाइट रहेगा यहीं पे फिर इसी हिसे पे दुबारा सुई डाले और फिर दुबारा यहां पर पहला धागा दिख रहा है वहीं पे सुई को फिल ले गए ऐसा और फिर उसके बाद इसको हम ऐसे धीरे धीरे थोड़ा सा टाइट खीच लेंगे कपड़ा ना सुक्ड़े फिर उसके बाद हम इसके अंदर यह धागा जो जमा किये हैं इसके अंदर हम डालेंगे और ऐसा करते हुए ऐसा करेंगे यह देखो अपनी आई बनके इस पे तयार है अब यह जहां लाश्ट है यहीं पे हम सुई नीचे की तरफ डाल देंगे आउसके बाद हम यह कपड़े को इसा पल्टी करेंगे और यह सुई को खीच लेंगे और उसके बाद हम यह यहाँ पे गाठ लगा देंगे दो तीन बार ऐसे ही करते हुए यह देखो अपनी आई किस तरह सफाई से बनके तयार है उम्मीद है कि आप लोग को समझ में आ गई होगी आई कैसे बनाते हैं चौक पर अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए और बिल आइकन को भी दबा दीजिए चलो अगली वीडियो में फिर मिलेंगे अल्ला आफिस